नमस्कार, NewsIndia देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा अग्रवाल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India एट मिड डे, आपके साथ मैं दीपिका सिंह। करेंगे खबरों की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। गुजरात पहुंचे हैं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जहां तिमोर लेस्ते के राष्ट्रपति के साथ ये द्विपक्षीय बैठक है। राष्ट्रपति जोस रामोस होर्टा के साथ भी द्विपक्षीय बैठक बेहद खास, कई वैश्विक नेताओं के साथ आज द्विपक्षीय बैठक करेंगे प्रधानमंत्री मोदी।
वहीं vibrant Gujarat global trade show का शुभारंभ भी करेंगे। ये दसवां ग्लोबल ट्रेड शो होगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात वाइब्रेंट में हिस्सा लेने के लिए 8 जनवरी की रात में गुजरात के अहमदाबाद पहुंच चुके हैं। और इस मौके पर राज्यपाल आचार्य देवव्रत और सूबे के सीएम भूपेंद्र पटेल, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल ने एयरपोर्ट पर उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि इस बार समिट में दुनिया के 36 देश शामिल हो रहे हैं। इसमें से 18 देशों को गवर्नर और मंत्री समिट में मौजूद रहेंगे।
इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि 15 से ज्यादा ग्लोबल सीईओ मौजूद होंगे। इधर समिट के चीफ गेस्ट यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान है। नहयान आज शाम अहमदाबाद पहुंचेंगे। आपको बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद राष्ट्रपति नहयान का स्वागत करेंगे। इसके बाद दोनों नेता एयरपोर्ट से गांधी आश्रम तक 3 किलोमीटर लंबा रोड शो भी करेंगे। तो गुजरात पहुंच चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आज का दिन बेहद खास। तिमोर लेस्ते के राष्ट्रपति के साथ अहम बैठक। देखिए 10 जनवरी को पीएम मोदी उद्घाटन करेंगे। उसी के साथ साथ देखिए वाइब्रेंट गुजरात समिट है। उसी के साथ साथ कई मायनों में समिट महत्वपूर्ण हो जाती है। वाइब्रेंट गुजरात समिट में भारत और यूएई के संबंध और प्रगाढ़ होंगे और मजबूत होंगे।
बिल्कुल, और वाइब्रेंट गुजरात समिट को लेकर 10 जनवरी को पीएम मोदी इसका उद्घाटन करेंगे। समिट 10 से 12 जनवरी तक आयोजित होगा। वाइब्रेंट गुजरात समिट में भारत यूएई के संबंध और ज्यादा मजबूत होंगे। 10 से 12 जनवरी तक ये समिट आयोजित होगा और gateway to the future summit में माइक्रोसॉफ्ट, नैस्डैक और गूगल, सुजुकी के सीईओ शामिल होंगे। गौतम अडानी, मुकेश अंबानी और नटराज चंद्रशेखर समिट में हिस्सा लेंगे।
बिल्कुल, वाइब्रेंट समिट में आपको बता दें सभी की नजरें इस पर टिकी हुई हैं। गुजरात के ऑटो सेक्टर पर सभी की दिलचस्पी है। समिट में यदि हम बात करते हैं टेस्ला भी गुजरात आगमन का ऐलान कर सकता है, ये बड़ी बात होगी।
बिल्कुल
मारुति और देश की कई ईवी व्हीकल कंपनियों की बड़ी घोषणा की उम्मीद है। हम सेमीकंडक्टर की कंपनियों की बात करते हैं तो ये भी कंपनियां तमाम बड़े ऐलान कर सकती हैं।
बिल्कुल, यानी साफ तौर पर कहा जा सकता है कि जो ये ग्लोबल समिट है ये निवेश के मद्देनजर भी गुजरात के लिए और गुजरात के लोगों के लिए बेहद खास होगा।
और गुजरात के तीन दिवसीय दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचे हुए हैं।
बिल्कुल, ये पहली मर्तबा नहीं है। देखिए, जब खुद मुख्यमंत्री रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के, तभी से ही इस तरह की समिट की शुरुआत हो चुकी थी और अब देखिए दस वर्ष हो चुके हैं और इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी का जो जेस्चर है वो देखते ही बन रहा है।
और जब हम गुजरात की बात करते हैं तो मुख्यमंत्री के तौर पर भी यहाँ दायित्व का निर्वहन कर चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और ऐसे में गुजरात के साथ एक बेहतर संबंध और गुजरात के लोगों का विकास हो सके, इसके लिए लगातार काम करते नजर आ रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो वहीं बीजेपी ने लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ तेज कर दी है। चुनावी कार्य योजना को अंतिम रूप देने में भारतीय जनता पार्टी जुट गई है। 15 जनवरी तक कार्य योजनाओं को फाइनल करने का लक्ष्य रखा गया है।
बिल्कुल, हर राज्य के जरूरत के अनुसार अलग-अलग कार्य योजना तैयार कर रही है बीजेपी। तमाम वरिष्ठ नेताओं के साथ साथ बूथ स्तर तक तमाम कार्यकर्ताओं के लिए काम करने की रूपरेखा तय होगी। पन्ना प्रमुख की सक्रियता, मतदाताओं तक पहुँचना सुनिश्चित भी किया जाएगा। अभी तक दो तिहाई राज्यों की कार्य योजना को ही हरी झंडी मिल चुकी है।
बिल्कुल, तो चुनावी कार्य योजना को अंतिम रूप देने में भारतीय जनता पार्टी जुट गई है। 15 जनवरी तक कार्य योजना को फाइनल करने का लक्ष्य तय किया गया है। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ जो है वो तेज कर दिया और उसके लिए जो भी प्लानिंग और प्लॉटिंग होनी है उसके लिए भी बीजेपी लगातार काम कर रही है। 15 जनवरी तक कार्य योजना की जो रिपोर्ट है वो तैयार होनी है और इसको लेकर लगातार भारतीय जनता पार्टी की ओर से न केवल बैठकों का दौर जारी है बल्कि बीजेपी के तमाम दिग्गज, चाहे वो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हो, चाहे फिर वो खुद अमित शाह हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, लगातार अलग-अलग राज्य में पहुँच रहे हैं और राज्यवार न केवल समीक्षा की जा रही है बल्कि जो रिपोर्ट कार्ड है अब तक का, जो काम किया गया विधायकों का और साथ ही नेताओं का, उन रिपोर्ट कार्ड को भी देखा जा रहा है ताकि आगामी लोकसभा चुनाव जो मार्च में होने उसको लेकर एक ऐसा प्लान तैयार हो जिससे बीजेपी को ज्यादा से ज्यादा सीटें हासिल हो और बीजेपी की ज्यादा बहुमत के साथ जीत हो।
चलिए खबरों में आगे बढ़ते हुए अब बात होगी लखनऊ की। लखनऊ में बीजेपी की बड़ी बैठक का आयोजन किया जा रहा है। 11 जनवरी को लोकसभा चुनाव पर ये मीटिंग होनी है। यूपी में बीजेपी की 80 में से 80 सीटें जीतने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। आपको ये भी बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ और यूपी के दोनों डेप्यूटी सीएम भी इसमें मौजूद होंगे।
बिल्कुल, तो देखिए केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक, ये दोनों डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ इस बैठक में शामिल होंगे। प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, संगठन महामंत्री बैठक में राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े भी मौजूद रहेंगे। लोकसभा सीटों की क्लस्टर योजना पर चर्चा की जाएगी। और लोकसभा सीटों में सबसे बड़ी बात यह है, अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो सबसे ज्यादा लोकसभा सीट है यहाँ पर। 80 लोकसभा सीटों में किस तरह के समीकरण होने चाहिए, कौन सा चेहरा होना चाहिए, कौन से वो चेहरे होंगे जिन्हें रिपीट किया जाएगा और कौन से वो चेहरे होंगे जिन्हें रिप्लेस किया जाएगा, ये भी एक बहुत बड़ी रणनीति भारतीय जनता पार्टी की होने वाली है लोकसभा चुनाव को लेकर और इसी पर मंथन किया जाएगा। और देखिए, इससे पहले भी जब चुनाव हुए थे, चाहे विधानसभा चुनाव की हम बात कर लें, तो साफ तौर पर 2022 में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तो भारतीय जनता पार्टी ने स्पष्ट कर दिया था कि जिसका रिपोर्ट कार्ड बेहतर होगा, यानी जिस भी मंत्री विधायक का रिपोर्ट कार्ड बेहतर होगा उन्हीं को फिर से मौका दिया जाएगा भारतीय जनता पार्टी की ओर से। और अगर किसी की छोटी सी भी कमी या खामी पाई जाती है तो उनको मौका नहीं मिलने वाला है बीजेपी की तरफ से, ये पहले ही स्पष्ट कर दिया गया था। और इस बार भी चुनाव में जब जीत हुई है, पांच राज्यों में से तीन राज्यों में जीत बीजेपी की हुई, जिसके बाद बीजेपी ने साफ कहा था कि हम नए चेहरों को भी मौका जरूर देंगे। वहीं जमीन के बदले नौकरी केस में बड़ी खबर आपको बता दें, कोर्ट में ईडी ने दाखिल की चार्जशीट। चार्जशीट में राबड़ी देवी, मीसा भारती का नाम शामिल है। 16 जनवरी को चार्जशीट पर सुनवाई होगी। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी हम आपको दे रहे हैं।
बिल्कुल, लैंड फॉर जॉब के मामले में ये बड़ी खबर आपको बता दें, कोर्ट में ईडी ने चार्जशीट को दाखिल कर दिया है। देखिए पूरा का पूरा लालू परिवार, इसमें सबसे प्रमुख राबड़ी देवी, मीसा भारती का नाम सामने आया है। 16 जनवरी को चार्जशीट पर अब ये सुनवाई की जानी है। बड़ी बात खास है, देखिए तमाम जो कार्य योजना चल रही है, समीक्षा बैठकों का आयोजन होगा, किस तरीके से काम प्रगति पर चल रहा है उसकी समीक्षा की जाएगी। और देखिए वो सीधी तस्वीरें इस वक्त अयोध्या के हनुमानगढ़ी से, जहां पर तमाम साधु संतों के साथ में दर्शन पूजन करते हुए योगी आदित्यनाथ आज नजर आ रहे हैं। महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट पर सबसे पहले उनका विमान लैंड किया, उसके बाद हनुमानगढ़ी के दर्शन पूजन की तस्वीरें।
बिल्कुल, और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं आज मंगलवार का भी दिन और प्रभु श्री हनुमान के दर्शन आप लोग भी कर लीजिए, क्योंकि आज जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हनुमानगढ़ी पहुंचे हैं और यहां पर हनुमानगढ़ी में पूजा अर्चना करने के साथ ही आगे अयोध्या की ओर वो बढ़ेंगे और यहाँ पर आगे राम मंदिर में निरीक्षण करते नजर आएँगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। किस तरह की तैयारियाँ चल रही है, तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। समीक्षा करने के साथ अभी और क्या काम होने बाकी है उनको जल्द से जल्द पूरा करने के निर्देश भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ देंगे। देखिए, अगर हम बात करें 22 जनवरी की तो उसी के संदर्भ में लगातार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दौरा करने, निरीक्षण करने पहुँचते हैं और जिस दौरान वो समीक्षा करते भी नजर आते हैं। जो तैयारियाँ लगातार की जा रही है 22 जनवरी के उस मौके को लेकर, उस बड़े कार्यक्रम, उस बड़े इवेंट को लेकर, उसे भी लगातार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ देखते नजर आते हैं ताकि कोई कमी या खामी ना हो।
तो अयोध्या में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम होना है। प्राण प्रतिष्ठा में शबरी के वंशज भी पहुँचेंगे। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। नौ दिवसीय 1008 कुंडलीय यज्ञ में वे शामिल होंगे। गुजरात के दांग जिले से यज्ञ में शामिल होंगे। आपको ये भी बता दें कि पूर्व कैबिनेट मंत्री पूर्णेश मोदी के नेतृत्व में वे पहुँचेंगे।
बिल्कुल, तो प्राण प्रतिष्ठा में शबरी के वंशज भी पहुँचेंगे, ये बहुत बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। नौ दिवसीय 1008 कुंडीय यज्ञ में वो शामिल होंगे। गुजरात के दांग जिले से यज्ञ में शामिल होने के लिए ये लोग पहुँचेंगे। पूर्व कैबिनेट मंत्री पूर्णेश मोदी के नेतृत्व में वो लोग पहुँचेंगे और शबरी के वंशज जो हैं, आपको याद होगा वो शबरी जिन्होंने जूठे बेर प्रभु श्री राम को खिलाए थे और उनके लिए भी सबसे बड़ी बात यह है कि इस राम मंदिर में स्थान दी गई है और अब उनके जो वंशज हैं, यानी कि शबरी के जो वंशज हैं, वो भी 22 जनवरी को होने वाले कार्यक्रम में शामिल होंगे।
मकर संक्रांति के दिन, उत्तरायण के दिन हमारे परम आदरणीय रामभद्राचार्य महाराज का भी पचहत्तरवां जन्मदिन है। वो भी मकर संक्रांति के दिन है, उत्तरायण के दिन है। योगानुयोग आप देखो तो सबरी के वंशज वहाँ पहुँचेंगे। चौदह को रामभद्राचार्य महाराज को बेर और धनुष अर्पण करेंगे और प्रभु श्री राम के मंदिर में जाकर भी बेर और धनुष अर्पण करेंगे। तो ये हमारी जो पारंपरिक संस्कृति रीति रिवाज जो है वो यहाँ से शुरू होगा, पूरा ट्राइबल विस्तार में शुरू होगा, अनुसूचित जाति समाज में शुरू होगा। सभी हमारे आदिवासी समाज के आराध्य देव प्रभु राम जी को दर्शन करने के लिए यहाँ से सबरी धाम से चौदह तारीख तो पहुँचेंगे, लेकिन उनके बाद पूरे भारतवर्ष के ट्राइबल समाज अयोध्या पहुंचकर सबरी माता के वंशज बनकर प्रभु राम जी का दर्शन करे, यही हमारा उद्देश्य रहेगा।
और करते अगली बड़ी खबर का, सुप्रीम कोर्ट में श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह पर सुनवाई। श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह सर्वे केस पर सुनवाई होगी। मुस्लिम पक्ष ने कमिश्नर सर्वे पर जताई है आपत्ति। पिछली सुनवाई में कोर्ट का सर्वे पर रोक से इनकार हुआ था और सर्वे को लेकर अब सुनवाई होगी, क्योंकि सर्वे पर सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही रोक लगा दी थी और मुस्लिम पक्ष का यह कहना था कि सर्वे नहीं होनी चाहिए।
तो फिलहाल ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह पर सुनवाई होनी है और श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह सर्वे केस पर सुनवाई, क्योंकि मुस्लिम पक्ष ने आपको याद होगा कि कमिश्नर सर्वे पर आपत्ति जताई है। यदि हम बात पिछली सुनवाई की करते हैं तो कोर्ट का सर्वे पर रोक से इनकार था, ये बड़ा झटका कहीं ना कहीं इसे शाही ईदगाह के लिए माना जा रहा था। देखिए एक बार फिर से अब सुनवाई की खबर सामने आ रही है।
बिल्कुल, तो देखिए हिंदू पक्ष का कहना है कि ये प्रभु श्री कृष्ण की भूमि है और ये हमें वापस चाहिए, लेकिन मुस्लिम पक्ष का कहना है कि यहाँ पहले से ही जो मस्जिद है वो बनाई गई थी और अब इस शाही ईदगाह को लेकर जो मुस्लिम पक्ष का कहना था, कमिश्नर रिपोर्ट को लेकर, सर्वे को लेकर जो रोक की मांग की गई थी, इसे खारिज करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने साफ निर्देश दिए थे कि सर्वे तो होगा। अब सर्वे को लेकर जो आपत्ति दर्ज कराई गई है, जो याचिका दर्ज कराई गई, उस पर सुनवाई होगी और सुनवाई के दौरान ये तय होगा कि आखिर जहां एक तरफ हिंदू पक्ष का कहना है कि ये कृष्ण जन्मभूमि है, प्रभु श्री कृष्ण की भूमि है, तो यह हमें वापस मिलनी चाहिए, दूसरी तरफ मुस्लिम पक्ष का कहना है कि ये शाही ईदगाह की जमीन है और हम ऐसा बिल्कुल नहीं होने देंगे। अब इसमें सर्वे के आधार पर तय होगा कि आखिर सच्चाई कैसी है, ठीक वैसे ही जैसे अयोध्या में हुई।
चलिए इस बीच अच्छी खबर आपको ये भी बता दें, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार वितरित किए गए हैं। राष्ट्रपति भवन में पुरस्कार समारोह का आयोजन किया गया है, जिसमें क्रिकेटर मोहम्मद शमी समेत 26 को अर्जुन अवार्ड, रंकी रेड्डी, सात्विक साई राज को खेल रत्न दिया गया है। पांच कोच को भी अवार्ड मिले हैं। द्रोणाचार्य अवार्ड राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वार्षिक राष्ट्रीय खेल पुरस्कार का वितरण किया है।
और राष्ट्रपति भवन में एक औपचारिक समारोह आयोजित किया गया। समारोह में सबसे पहले द्रोणाचार्य अवार्ड दिए गए। वहीं बैडमिंटन स्टार चिराग शेट्टी और रंकी रेड्डी, सात्विक साई राज को खेल रत्न दिया गया। तो भारतीय स्टार क्रिकेटर मोहम्मद शमी समेत 26 एथलीटों को अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया। बता दें कि 33 साल के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने world one day world cup में शानदार प्रदर्शन किया था और उसी प्रदर्शन को लेकर उन्हें इस सम्मान से नवाजा गया है। पांच कोच को भी द्रोणाचार्य अवार्ड सौंपे गए हैं। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार आज वितरित किए गए हैं, जिसके जरिए न केवल खिलाड़ियों के मनोबल को बढ़ाने का काम किया जा रहा है, बल्कि किस तरह से बीते कुछ सालों में खेल और खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया। खेल में भारत ने तमाम वो उपलब्धियां हासिल की जिसके लिए इंतजार हमेशा से रहा। वो गोल्ड मेडल आपको याद होगा जो बैक टू बैक India ने हासिल किए। इन तमाम खेलों को देखते हुए और जो अचीवमेंट्स हैं इनको देखते हुए इन खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए, इनका मनोबल बढ़ाने के लिए इन्हें नवाजा गया है।
हालांकि जब मोहम्मद शमी को अर्जुन अवार्ड की जानकारी मिली थी तो उनकी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि वो आंसू खुशी के आंसू थे। जिस तरीके से मोहम्मद शमी का जीवन रहा है, देखिए आपको पर्सनल लाइफ में तो बहुत सी परेशानियों का सामना, लेकिन बेहतर क्रिकेटर हैं मोहम्मद शमी, बेहतर बॉलर हैं क्रिकेटर। और यूं कहें कि शमी का जो प्रदर्शन था इस वर्ल्ड कप में साफ तौर पर नजर आया। हालांकि टीम India जीत नहीं पाई, लेकिन जिस तरीके से एक प्रदर्शन देखा गया था मोहम्मद शमी का, और उसी को लेकर आज उनको एक अवार्ड से सम्मानित किया गया, अर्जुन अवार्ड से आज उनको सम्मानित किया गया।
बिल्कुल, और तस्वीरें भी आपके सामने हैं और तस्वीरों के जरिए आप देख पाएंगे कि खिलाड़ियों के बीच कितना उत्साह था और उन्हें सम्मान भी दिया गया। रुक करते अगली बड़ी खबर का, मालदीव में नहीं थम रहा सियासी बवाल। भारत और पीएम मोदी पर दिए गए आपत्तिजनक बयान पर अब लगातार कार्रवाई जा रही है और मालदीव विवाद में भारत के समर्थन में आया इजराइल। टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने के लिए इजराइल है तैयार। चीन ने भी मालदीव को लगाई लताड़।
देखिए, बहुत बड़ी बात थी जब आपको याद होगा किस तरीके से ये पूरा विवाद गहराया था। मालदीव विवाद में भारत के समर्थन में इजराइल भी सामने आ गया है, ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मालदीव में जिस तरीके से कटाक्ष किए गए थे तमाम नेताओं के द्वारा, हालांकि तमाम जो मालदीव की सरकार है उन बयानों से उन्होंने पल्ला झाड़ लिया था, लेकिन बावजूद इसके यहाँ पर बायकॉट का जो सिलसिला चल पड़ा है वो थमने का नाम नहीं ले रहा। इस बीच बड़ी खबर है कि इजराइल ने भी अब मालदीव का समर्थन दिया। मालदीव में ये जो बवाल है, कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टीका टिप्पणी करना ये भारी पड़ गया था। इसी बीच आपको बता दें, फिलहाल ये बड़ी खबर है, मालदीव विवाद में भारत के समर्थन में इजराइल आ चुका है। तो ये जानकारी आप तक साझा कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से तमाम नेताओं ने टीका टिप्पणी की थी प्रधानमंत्री मोदी को लेकर, तमाम बयान दिए थे और इन्हीं बयानों से, इन्हीं विवादों से कहीं ना कहीं मालदीव में जो कि पर्यटन को लेकर ही ज्यादा सक्रिय है। देखिए क्या कुछ विवाद हुआ, पीएम हाल ही में लक्षद्वीप के दौरे पे गए थे, आपको याद होगा, और लक्षद्वीप के दौरे को लेकर यानी कि मालदीव वर्सेस लक्षद्वीप इसे बना दिया गया। पीएम ने वहां पर सोशल मीडिया पर तस्वीरें साझा की थी। इसी के बाद क्या हुआ था कि मालदीव के तमाम जो मंत्री थे उन्होंने आपत्तिजनक टिप्पणी कर दी थी, जिस पर भारत ने कड़ी आपत्ति जाहिर की थी।
बिल्कुल बिल्कुल, और देखिए तीन मंत्रियों को सस्पेंड भी इसलिए किया गया क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब लक्षद्वीप गए थे वहां की कुछ तस्वीरें उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर की थी, जिसके बाद वो तस्वीरें लगातार सभी को दिखाई गई और उन्हीं तस्वीरों को लेकर बयान दिया गया जिसमें यह कहा गया था कि टूरिज्म के क्षेत्र में अगर हम भारत की बात करें तो उतनी बेहतर फैसिलिटीज भारत में उपलब्ध नहीं है। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर भी आपत्तिजनक टिप्पणी की गई थी, जिसके कारण तीन मंत्रियों को सस्पेंड भी किया गया। मालदीव में सियासी भूचाल आ गया है। तीन मंत्रियों को सस्पेंड करने के बाद अब ये भूचाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब इजराइल भी भारत के समर्थन में आ गया है। टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने के लिए इजराइल तैयार है, यानी भारत को टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने के लिए इजराइल तैयार है और चीन ने भी मालदीव को लताड़ लगाई है।
इधर देश में कोरोना वायरस ने फिर से पैर पसार लिए हैं। 24 घंटे में सात सौ छप्पन नए वेरिएंट सामने आए। जे एन पॉइंट वन के केसेस अब बढ़ते जा रहे हैं। दिल्ली की हम बात करते हैं तो दिल्ली में चौंतीस कोरोना वायरस के एक्टिव केसेस हैं, जिसमें देश में कोरोना एक्टिव केसेस की संख्या बढ़कर चार हजार उनचास हो गई है।
बिल्कुल, तो देखिए देश की राजधानी दिल्ली समेत देश भर में कोरोना वायरस फिर से पैर पसार रहा है। नए वेरिएंट जे एन पॉइंट वन ने लोगों की टेंशन बढ़ा दी है। दिल्ली में अब तक नए वेरिएंट यानी जे एन पॉइंट वन के चौंतीस मामले सामने आ चुके हैं। वहीं महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल समेत कई राज्य इसकी चपेट में हैं। नए वेरिएंट के सबसे ज्यादा मामले कर्नाटक से सामने आए हैं और शुरुआत में जे एन पॉइंट वन के केस दक्षिण भारत के राज्यों से सामने आ रहे थे, लेकिन अब उत्तर भारत के राज्यों में भी इसका खतरा बढ़ने लगा है।
हालाँकि आपको ये भी बता दें, जो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं उनका एक मानना ये, कोरोना के नए वेरिएंट के बढ़ते मामलों को लेकर पैनिक ना हो, उसकी सलाह उन्होंने दी है। आपको ये भी बता दें, वहीं कोई, कई राज्यों में सरकारों ने ये भी बता दें आपको कि ऐसे एहतियात बरतने की सलाह दी है कि मास्क आप लगाइए, कोविड गाइडलाइन का पालन करिए, वो जरूरी है। देश में कोरोना वायरस के जो मामले हैं तेजी से बढ़ रहे हैं। आपको ये भी बता रहे हैं कि बीते 24 घंटे की यदि हम बात करते हैं तो वायरस संक्रमण के सात सौ छप्पन नए मामले मिले हैं।
बिल्कुल।
एक्टिव केसेस की संख्या में इजाफा हो रहा है।
बिल्कुल, और देखिए बीते 24 घंटे की हम बात कर ले तो सात सौ छप्पन कोविड के नए मामले मिले हैं और अब ये मामले बढ़कर अगर कुल संख्या की हम बात करें तो 4000 के पार पहुंच गए हैं। हालाँकि नए वेरिएंट जे एन पॉइंट वन की हम बात कर ले तो देखिए पहले ये केवल दक्षिणी एरिया में ज्यादा फैला हुआ था, लेकिन अब उत्तरी क्षेत्र को भी ये अपने चपेट में ले रहा है।
चलिए इसी के साथ इस बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। वक्त एक छोटे से ब्रेक का हुआ है, हम फौरन लौटेंगे, कहीं मत जाइएगा।
चलिए तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। अयोध्या पहुँचे सीएम योगी आदित्यनाथ। हनुमानगढ़ी में सीएम योगी ने पूजा अर्चना की और सीएम योगी ने किए रामलला के दर्शन। दीपिका।
बिल्कुल विकास कार्यों के निरीक्षण भी करेंगे, समीक्षा करेंगे। ये बहुत खास हो जाता है क्योंकि जब जब सीएम योगी आदित्यनाथ अयोध्या पहुँच रहे हैं तभी देखा जा रहा है सबसे पहले हनुमानगढ़ी पहुँचते हैं, पूजा अर्चना करते हैं, उसके बाद तमाम विकास कार्यों की समीक्षा में जुट जाते हैं। शाम चार बजे तक का उनका कार्यक्रम रहेगा। बेहद खास है, विकास कार्यों का न सिर्फ निरीक्षण किया जाएगा, क्या कुछ रफ्तार पकड़ रहा है विकास कार्य उसकी भी समीक्षा की जाएगी। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि तमाम अधिकारियों से चर्चा होगी, विचार विमर्श होगा, जो राम की सेवा में लगे हुए हैं तमाम अधिकारियों से पूछा जाएगा किस रफ्तार में काम चला। देखिए वो काफिला, वो काफिले की तस्वीरें भी सामने आ रही हैं जहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ पहुँच गए हैं। भारी सुरक्षा व्यवस्था, सबसे पहले हनुमानगढ़ी पहुँचे हैं। ये पूजा अर्चना की तस्वीरें भी सामने।
हम्म।
और इसी के साथ साथ देखिए आज अयोध्या का दौरा बेहद खास।
बिल्कुल दीपिका, और देखिए कहा जाता है एक परिवार में प्रधान का होना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि जो बड़े फैसले हैं वो लिए जा सके और उनके सम्मान में जो परिवार के बाकी सदस्य हैं वो काम भी जरूर करें। और जिस तरह से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राम मंदिर के निर्माण कार्य की समीक्षा करते हैं और समय समय पर वो पहुंचते रहते हैं, इससे ये जरूर साफ हो जाता है कि जो कारीगर वहां पर काम कर रहे हैं, जो मेहनत मजदूरी वहां पर कर रहे हैं, वो भी सीएम योगी आदित्यनाथ के सम्मान में कहीं भी ना तो चूकते हैं, ना थकते हैं, ना रुकते हैं और निरंतर हर एक पल काम किया जाता है। चौबीसों घंटे सातों दिन राम मंदिर निर्माण के लिए काम लगातार जारी है। और आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस बीच एक बार फिर से निरीक्षण के लिए पहुँच गए हैं, जहाँ सबसे पहले वो हनुमानगढ़ी पहुँचे। प्रभु श्री हनुमान की उन्होंने पूजा अर्चना की, उनकी दर्शन किए और साथ ही उनका आशीर्वाद लिया, क्योंकि अयोध्या में कहा जाता है जब भी आप जाए तो राम मंदिर जाने से पहले आपको हनुमानगढ़ी जाना होगा, वहां प्रभु श्री हनुमान से इजाजत लेनी होगी, उनकी पूजा अर्चना करनी होगी, उसके बाद ही आगे आप प्रस्थान कर सकते हैं। हालाँकि पूजा अर्चना की जो तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। हनुमानगढ़ी में पूजा अर्चना मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने की और इसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राम मंदिर में जो काम चल रहा है उसको लेकर समीक्षा करेंगे। समीक्षा के साथ ही अगर कहीं कोई कमी या खामी पाई जाती है तो बैठक भी होगी और किस तरह से तमाम कामों को किया जाना है उस पर भी मंथन किया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रभु श्री राम के इस मंदिर के निर्माण के लिए देश के कोने-कोने से चीजें आई हैं और यूँ कह सकते हैं कि राम मंदिर निर्माण के लिए पूरे देश की ओर से जो भागीदारी है वो भी नजर आ रही है और जन-जन इसके साक्षी बनने के लिए तैयार है। 22 जनवरी को जो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जो सबसे बड़ा इवेंट हम कह सकते हैं अब तक का अयोध्या में आयोजित किया जाएगा। प्रभु श्री राम के रामलला के प्राण प्रतिष्ठा होगा उस दिन, और ना केवल प्राण प्रतिष्ठा बल्कि राम मंदिर जो है उसकी शुरुआत आम जन के लिए की जाएगी। और उसके बाद आप देखिए, ये सबसे बड़ी बात है कि 22 जनवरी को जो कार्यक्रम होगा, ये कार्यक्रम वही नहीं रुकेगा, बल्कि ये कार्यक्रम 25 मार्च तक बैक टू बैक, यानी हर एक दिन अलग-अलग कार्यक्रम राम मंदिर में आयोजित किया जाएगा। और यहाँ पर जो भी आम जन है, जो श्रद्धालु हैं, वो अगर पहुँचते हैं तो हर दिन उन्हें कुछ नया राम मंदिर में देखने को मिलेगा, कुछ अलग देखने को मिलेगा।
बिल्कुल
और इन्हीं चीजों की समीक्षा करने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पल पल पहुँचते हैं ता-, ताकि किसी को ना तो मौका मिले और ना ही किसी के पास वो शब्द आए जिसके जरिए वो राम मंदिर की आलोचना कर सके।
बिल्कुल, जाहिर सी बात है, साढ़े पाँच सौ साल का ये लंबा इंतजार जो कि खत्म होने की कगार पर। और हनुमानगढ़ी के बारे में कहा जाता है कि जब अयोध्या पहुँचे थे श्री राम, साथ में हनुमान जी थे, हनुमानगढ़ी में ही श्री राम जी ने हनुमान जी को स्थान दिया था कि आप हनुमानगढ़ी में विराजें, तभी से हनुमानगढ़ी की जो महिमा है वो बनी हुई है। इसी के साथ देखिए, महीने में तीन मर्तबा दौरा करते हैं और जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है 22 जनवरी की तारीख, तभी से सीएम योगी आदित्यनाथ का जो दौरा है और भी सक्रिय हो चला है।
हम्म।
फिलहाल दो तस्वीरें आपके सामने हैं, इन दो तस्वीरों के जरिए आप समझ पाएंगे हमेशा से भक्ति भावना में लीन तो योगी आदित्यनाथ नजर आते हैं, लेकिन जब बात अयोध्या की आ जाती है, जब बात वो लंबा इंतजार की जो लंबी कानूनी लड़ाई चली थी, उसके बाद करोड़ों करोड़ों वासियों का यूं कहें कि विश्वास अब जागृत और हो चुका है, क्योंकि साढ़े पाँच सौ साल के बाद ये भव्य राम मंदिर तैयार हो रहा है, जिसमें रामलला जो कि तिरपाल में अट्ठाईस सालों से रहे थे, अब वो अपनी जगह छोड़कर एक भव्य मंदिर में विराजेंगे।
बिल्कुल, और देखिए जो रामायण हुई थी और उसमें प्रभु श्री राम जब लौटे थे और 14 साल के वनवास के बाद जो तस्वीर नजर आई थी, वो तस्वीर भी इस पूरी दुनिया के लोगों ने देखी थी। ज्यादा जानकारी के लिए अयोध्या से हमारे साथ हमारे सहयोगी चारुल शर्मा जुड़ गई है। चारुल, आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तमाम कामों को लेकर समीक्षा करने के लिए पहुंचे हैं वहां पर। फिलहाल जानकारी आपसे चाहूंगी, ताजा अपडेट्स क्या है, किस तरह की तस्वीरें, किस तरह की भव्य तैयारियां। चारुल।
चारुल, आप तक आवाज पहुंच पा रही है, आप सुन पा रहे हैं हमें?
गढ़ी में उन्होंने बाबा के दर्शन किए और उसके बाद वो सीधा निकल गए। वहां पर वो श्री राम मंदिर पहुंचे, जहां पर गर्भगृह में उन्होंने दर्शन किए। इसके बाद उनके आगे के कार्यक्रम है जिसमें वो विकास कार्यों का जायजा भी लेंगे, लता मंगेशकर चौक भी जाएंगे। इसी के साथ ही दो बजे एक अहम बैठक है सर्किट हाउस में पदाधिकारियों के साथ राम मंदिर ट्रस्ट के जो लोग जो है मौजूद रहने वाले हैं, क्योंकि अब वक्त बहुत कम बचा है और ऐसे में बहुत ज्यादा जरूरी है कि एक एक चीज पर पैनी निगाह जो है वो बनी रहे। और इसी के लिए लगातार सीएम योगी आदित्यनाथ देखिए अयोध्या आ रहे हैं। और इसी के साथ ही देखिए सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसके विकल्प क्या हो सकते हैं, इसको लेकर प्रदर्शनी आयोजित की गई है जहां पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचने वाले हैं। ये तमाम आज के कार्यक्रम रहने वाले हैं और उसके बाद लगभग पौने चार बजे सीएम योगी वापस रवाना हो जाएंगे यहाँ पर। लेकिन दो बजे सर्किट हाउस में होने वाली बैठक जो है वो कई मायनों में अहम है, क्योंकि यहाँ पर बात कर लें तो ट्रस्ट को लेकर ट्रस्टी यहाँ पर रहने वाले हैं। और जिस तरह हमने जिक्र भी किया क्योंकि बाईस तारीख को जो भव्य आयोजन होने वाला है उसको लेकर इसमें ये भी कहा जा रहा है कि ट्रस्ट के जो पदाधिकारी हैं वो रहने वाले हैं।
बिल्कुल चारुल, पदाधिकारियों से मुलाकात होगी, ये जानकारी भी आप साझा करें।
कार्यक्रम लगातार सीएम योगी
इस बीच खबर ये भी आ रही थी कि रामलला को सबसे पहले नगर भ्रमण के लिए स्थापना से पहले भ्रमण कराया जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं अब जो खबर है वो यह भी है कि परिसर भ्रमण कराया जाएगा। बहुत संक्षेप में चारुल
कि ये कहा जा रहा था कि सत्रह तारीख को नगर भ्रमण कराया गया कराया जाएगा रामलला को, कारणों से कर दिया गया है।
जी।
जाहिर सी बात है कि इस वक्त जो भीड़ पहुंच रही है उनके लिए श्रद्धालु कहना चाहिए ये वो मौका है जब हर कोई इसका गवाह बनना चाहता है। बाईस तारीख को जो प्राण प्रतिष्ठा होनी है रामलला की, उसको लेकर हर कोई अयोध्या पहुंच रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि इतनी संख्या में पहले।
चलिए, बहुत शुक्रिया चारुल तमाम जानकारी देने के लिए आपका। आप नजर बनाए रखिएगा, अपडेट आपसे लेते रहेंगे। बढ़ेंगे खबरों में आगे। अब बात होगी जमीन के बदले नौकरी के इसमें किस तरीके से, ये बड़ी खबर आपको बता दें, कोर्ट में ईडी ने चार्जशीट को दाखिल कर दिया है। चार्जशीट में राबड़ी मीसा भारती का नाम है। 16 जनवरी को चार्जशीट पर सुनवाई होनी है।
बिल्कुल, तो देखिए ये बड़ी खबर आपको बता दें, जहां नौकरी के बदले जमीन लिखवाने का आरोप लालू परिवार पर लगा है। आरोप यह है कि जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे उस दौरान उन्होंने नौकरी देने के बदले जमीन अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखवाया और अब इसी मामले में जब जांच की गई तो लालू प्रसाद यादव, पूर्व सीएम राबड़ी देवी, मीसा भारती, तेजस्वी यादव, ये वो नाम लालू परिवार से जो कि जांच के दायरे में आए हैं। हालांकि अब चार्जशीट पर सुनवाई होगी 16 जनवरी को। हालांकि अब जो पूछताछ है मीसा भारती से, राबड़ी देवी से और लालू प्रसाद यादव से वो होनी है। पूछताछ में ये आरोप आखिर कितना सही है इस पर जांच होगी, क्योंकि इससे पहले भी जब पूछताछ के लिए बुलाया गया था तो 17 वो आरोपी भी जिन्होंने जमीन खरीदी थी और जिन्होंने जमीन बेची थी उनसे भी पूछताछ की गई। चलिए ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता आनंद सिंह इसी खबर पर जुड़ गए हैं। आनंद, लालू परिवार की मुश्किलें क्या अब बढ़ेंगी, क्योंकि 16 जनवरी को चार्जशीट पर फिर से सुनवाई होगी और हर बार तारीख पे तारीख मिल रही है, सुनवाई लगातार जारी है जमीन घोटाला मामले में।
बिल्कुल, अगर बात की जाए स्कैम की, जिसके मतलब है कि जमीन के बदले नौकरी देना। जब लालू प्रसाद यादव जब रेल मंत्री हुआ करते थे भारत सरकार में, तब ये घोटाला सामने आया था। दरअसल कई लोग जो उनके इलाके के थे वो जब जमीन देने के एवज में सरकारी नौकरी जो कि रेलवे में मिल रही थी, जिसके बाद से ही सीबीआई को जांच गई थी और घोटाले में कहीं ना कहीं अब लालू परिवार की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं।
जी।
दरअसल इस मामले में अब जो चार्जशीट दायर की गई है उसमें मीसा के साथ हेमा यादव और राबड़ी देवी तक का नाम आ चुका है। तो कहीं ना कहीं अब इस मामले में सीबीआई से लेकर तमाम ईडी जो जो जांचें कर रही है, ईडी की अगर बात की जाए तो हवाला जो पैसा दिया गया है, तो तमाम चीजों को लेकर आगे जांच कर रहे हैं, उसमें चार्जशीट में नाम आने के बाद अब परिवार की मुश्किलें बढ़ेंगी और कहीं ना कहीं तमाम चीजों को लेकर आगे पेश होना पड़ेगा लालू यादव परिवार को।
जी। देखिए आनंद, चार्जशीट में नाम तो आ गया है, मुश्किलें और बढ़ेंगी ही, लेकिन जब हम आज समन की करते हैं, जब पूछताछ की बात करते हैं, तब देखा जाए लगातार समन ईडी के द्वारा भेजा जाता है, उसके लिए पूछताछ के लिए तब भी हाजिर नहीं होते हैं।
और उसके साथ साथ
यहाँ पर इसको लेकर कोई कार्रवाई होगी, चाहे हम बात तेजस्वी यादव की कर लें, लालू प्रसाद यादव की कर लें, क्या अब उनका हाजिर होना बहुत जरूरी हो जाएगा? क्या माने हम?
जी, अगर बात की जाए ईडी के संबंध की तो देखिए तमाम चीजों को लेकर ईडी आज राजनीतिक परिवार है तो उसको लेकर एक अलग होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं इनको राजनीति के साथ साथ अपने तमाम व्यवस्थित कार्य कार्यक्रम के चलते हुए कहीं ना कहीं हाजिर रहना पड़ता है। लेकिन अगर इस बात की बात करें, चार्जशीट में नाम आने के बाद उनको जैसा ही सब इशू किया जाएगा, आप अगर बात की जाए केजरीवाल का संबंध और लालू यादव का संबंध, इनके परिवार का संबंध, दोनों में अंतर है। दरअसल वो जो केजरीवाल को सम्मन किया गया उसमें उनसे गवाहों की वेरिफिकेशन को लेकर सम्मन किया गया, लेकिन अब इस चार्जशीट में नाम आने के बाद राहुल गांधी, माफ कीजिएगा कि लालू परिवार के जो तमाम मेंबर्स हैं, जिसमें मीसा यादव है और उसके साथ साथ हेमा यादव, राबड़ी देवी है, इन सबको संबंध करने का मतलब ये होगा कि आपको कोर्ट में पेश होना पड़ेगा और जो भी सबूत ईडी ने दिए हैं, आपको अगर ईडी पेश करती है तो कहीं ना कहीं आपको प्रूफ पेश करना पड़ता है कि जो ईडी बोल रही है वो गलत है और उस गलत को साबित करने को लेकर आपको तथ्य रखने होते हैं।
हम्म। हम्म।
और अब जो सम्मान चार्जशीट में आएगा, अगली हेयरिंग में तमाम परिवार को लालू के साथ साथ राबड़ी, मीसा और हेमा को पेश होना होगा और अपनी जो भी आरोप ईडी लगा रही है उसके अगेंस्ट देना होगा कि जो जो ईडी आरोप लगा रही है वो गलत है, उसके खिलाफ अगेंस्ट तमाम परिवारों को सबूत देने होंगे, जिसको लेकर ईडी कहीं ना कहीं अब
आनंद, क्या अभी तक, आनंद देखिए अब चार्जशीट में दोनों बेटियों का नाम भी आ गया है, यूँ कहे कि लगभग पूरे परिवार का नाम है। अब यहाँ पर क्या लालू प्रसाद यादव के परिवार की ओर से कुछ पुख्ता सबूत रखे गए, इस तरह की कोई जानकारी रखी गई है कि हाँ उनका नाम शामिल नहीं होना चाहिए? अभी तक इस बारे में कोई जानकारी?
जी देखिए, जैसे ही जैसे ही मामले का संज्ञान सामने आया था उसके बाद से ही आप देखिए लालू परिवार के तमाम सदस्य, चाहे आप किसी भी तेजस्वी की बात करें, हेमा यादव की बात करें, राबड़ी की बात करें या मीसा या भारती की बात की जाए, तमाम सदस्यों ने इसको कहीं ना कहीं एक साजिश बताया है जो कि राजनीतिक रूप से की जा रही है।
हाँ हाँ।
लेकिन आप देखिए जो घटनाक्रम जिस हिसाब से बदलते चले जा रहे हैं, कहीं ना कहीं ईडी को इसमें प्रूफ मिला है। ईडी से पहले सीबीआई भी इस मामले की जांच कर रही थी। ईडी देखिए, ईडी जो जांच कर रही है वो हवाला पैसों का कर रही है, जो इनडायरेक्टली तौर पे पैसा सर्कुलेट होता है। जो सीबीआई जांच कर रही है वो तमाम लैंड फॉर जॉब में जिन्होंने अपना घर तक दिया है, जो न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी का घर है वो बताया जाता है, तथाकथित कुछ चार्जशीट में लिखा गया है कि वो घर किसी और व्यक्ति का था जिसको नौकरी देने के एवज में न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी वाला घर तेजस्वी के नाम किया गया था।
जी हम्म
तो कहीं ना कहीं इसको लेकर दोनों ही पार्टियां।
बिल्कुल हम कह सकते हैं एक के बाद एक तमाम जांच एजेंसियों के रडार पर परिवार आ रहा है। बहुत शुक्रिया आनंद आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। बढ़ते खबरों में आगे बात होगी हरियाणा की। हरियाणा में ईडी ने शिकंजा कसा है। आपको ये भी बता दें, पंचकूला में तीन जगहों पर ईडी की इस वक्त रेड है। माइनिंग कंपनी के मालिक के घर पर रेड डाली गई। ईडी खंगाल रही है कई कंपनी मालिकों के रिकॉर्ड भी, उनके घर को, ऑफिसेस को खंगाला जा रहा है। रेड के दौरान मौके पर अर्धसैनिक बल भी तैनात है।
और पिछले 20 जगहों पर हुई थी ईडी की रेड, पूर्व एमएलए की हो चुकी है गिरफ्तारी। तो हरियाणा में भी ईडी अधिकारियों का शिकंजा लगातार कसता जा रहा है। रेड के दौरान मौके पर अर्धसैनिक बल तैनात है, क्योंकि पश्चिम बंगाल में ईडी टीम पर जिस तरह से हमला हुआ, इस तरह की घटना कहीं हरियाणा में न घट जाए, इसके लिए अर्धसैनिक बल को भी पहले से तैनात किया गया। पूर्व एमएलए की गिरफ्तारी इस मामले में हो चुकी है और अब लगातार ईडी न केवल घर बल्कि ऑफिस को भी खंगाल रही है। जो सबूत इकट्ठा कर सकती है ईडी, वो सबूत इकट्ठा किए जा रहे हैं। पंचकुला में तीन जगहों पर ईडी की रेड जारी है। माइनिंग कंपनी के मालिक के घर पर रेड लगातार जारी है। ईडी खंगाल रही है कंपनी मालिकों के घर और ऑफिस ताकि तमाम सबूत जो है वो ईडी इकट्ठा कर सके।
बिल्कुल, न सिर्फ हरियाणा में ये रेड हो रही है, बल्कि आपको बता दें कि महाराष्ट्र में भी रेड की जा रही है। देश के कई ऐसी जगह हैं, कई राज्य हैं जहां पर ईडी इस वक्त शिकंजा कसे हुई है। तो फिलहाल जो अभी खबर है वो ईडी की, जहां पर ईडी ने हरियाणा में शिकंजा कसा है। पंचकुला की हम बात करें, वो जगह आपको दिखा रहे हैं। तीन जगहों पर ईडी की इस वक्त रेड है, जहां माइनिंग कंपनी के जो मालिक हैं उनके घर पर, उनके घर पर, दफ्तर पर इस वक्त रेड की गई है। ऑफिसेस को खंगाला जा रहा है और कई जानकारियां जुटाई जा रही हैं।
और करते अगली खबर का, मुख्तार के बेटे अब्बास अंसारी को कोर्ट से झटका लगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट से अब्बास अंसारी को झटका लगा। कोर्ट ने पुलिस चार्जशीट रद्द करने से इनकार कर दिया है। केस में कार्रवाई को रद्द करने से भी इनकार किया गया। हाईकोर्ट ने अब्बास की मांग को किया खारिज। तो वहीं चुनाव आचार संहिता उल्लंघन मामले में हाईकोर्ट ने इस मामले में सुनवाई की बात कही है।
देखिए, हाईकोर्ट का नए सिरे से समन जारी हुआ है और इसके निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। जस्टिस राजबीर सिंह की सिंगल बेंच ने आदेश जारी किया है। तो हाईकोर्ट ने अब्बास की मांग को खारिज किया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जिसमें चुनाव आचार संहिता उल्लंघन का ये पूरा मामला अब गहराता जा रहा है। हाईकोर्ट का कहना है कि नए सिरे से समन जारी किया जाएगा और इसी के निर्देश जारी कर दिए गए, जिसकी सुनवाई जस्टिस राजबीर सिंह की सिंगल बेंच ने इसका आदेश दिया है।
बिल्कुल, और देखिए चुनाव के दौरान आचार संहिता का उल्लंघन करना एक तौर पर ये बहुत बड़ा अपराध है और इसी नियम का उल्लंघन करने के आरोप में अब मुश्किलें जो है वो बढ़ गई है। केस में कार्रवाई को रद्द करने से इनकार कर दिया गया है।
इधर सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बता दें, एमपी में पुराने सांसदों के टिकट कट सकते हैं। जी हां, नए चेहरों पर बीजेपी दाव लगाएगी, जिसमें प्रज्ञा सिंह ठाकुर का टिकट भी कट सकता है। एमपी में सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव में बीजेपी तमाम पुराने सांसदों का टिकट काट सकती है। चूंकि आपने देखा होगा जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में एक नया फॉर्मूला कहीं ना कहीं बीजेपी ने लागू किया था, अब यही इसी तर्ज पर लोकसभा को भी इसमें इंप्लीमेंट किया जाएगा।
बिल्कुल, और बीजेपी लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी कर रही है। इस तैयारी के बीच आखिर प्रत्याशी कौन होंगे बीजेपी की ओर से इस लोकसभा चुनाव के लिए? जिताऊ और टिकाऊ चेहरा और सटीक चेहरा ला पाना बीजेपी के लिए बड़ी प्राथमिकता है। और इसी के तर्ज पर हम ये जानकारी आपको दे रहे हैं कि इस बार कई सांसदों का टिकट कट सका, सकता है और एमपी में पुराने सांसदों के टिकट करने के साथ ही प्रज्ञा ठाकुर भी वो नाम है जिनके टिकट काटे जा सकते हैं।
चलिए,
हालाँकि आपको बता दें कि अब इस मामले में आखिर नए चेहरे कौन होंगे बीजेपी की ओर से, ये भी एक बड़ा सवाल है।
इस बीच लखनऊ से बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं, जहां सपा कार्यालय के बाहर लगे पोस्टर पर राम जन्मभूमि मंदिर के लगे हैं पोस्टर। आपको एक बड़ी खबर बता रहे हैं जिसमें पोस्टर में लिखा रहा है, हमारे आराध्य प्रभु श्री राम।
तो देखिए इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी, सपा कार्यालय के बाहर एक पोस्टर लगाया गया। पोस्टर आपके टीवी स्क्रीन पर, इस पोस्टर में लिखा क्या गया है, अखिलेश यादव की फोटो लगाकर वो हम आपको बता दें। इसमें लिखा गया है, आ रहे हैं हमारे आराध्य प्रभु श्री राम। और सपा कार्यालय के बाहर ये जो होर्डिंग है, ये जो बैनर है, ये लगाया गया है और इस पोस्टर के जरिए राम मंदिर की तस्वीर दिखाई गई है। प्रभु श्री राम को भी इस तस्वीर में दिखाया गया है और साथ ही लिखा गया है कि आ रहे हैं हमारे आराध्य प्रभु श्री राम।
बिल्कुल, इस पोस्टर के मायने भी काफी हैं।
ठीक है, राम जी एक आदर्श पुरुष थे, वो राजा थे आदर्श, उन्होंने एक आदर्श कायम किया था, उनकी सब सम्मान करते हैं। अब उसको कोई अपना समझ ले कोई पार्टी, तो राम किसी के नहीं है, राम तो कण कण में है और सबके हैं। ये तो बता तो दिया है आपको कि हमारे भी वो श्रद्धेय हैं, इसलिए यहाँ पार्टी ने लगाया है, हम लोग आदर करते हैं।
रुक करते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। मुंबई में ईडी की बड़ी कार्रवाई, उद्धव ठाकरे के करीबियों के ठिकाने पर छापेमारी। विधायक रविंद्र वायकर के ठिकाने पर रेड जारी है। सात जगहों पर ईडी की छापेमारी जारी है। रविंद्र वायकर के सहयोगियों के सात स्थानों पर भी छापेमारी जारी है।
आपको बता रहे हैं, भूमि उपयोग की शर्तों में कथित रूप से हेरफेर करने जोगेश्वरी में एक होटल के निर्माण के मामले में उद्धव गुट के नेता और विधायक रविंद्र वायकर उसके सहयोगियों से संबंधित सात स्थानों पर ईडी की बड़ी छापामार कार्रवाई चल रही है। देखिए, आपसे पहले जिक्र कर रहे थे, हरियाणा में इस वक्त ईडी की कार्रवाई चल रही है। यहाँ अलग मामले में महाराष्ट्र में भी शिकंजा ईडी का कसा हुआ है। मुंबई में ईडी की बड़ी कार्रवाई है। उद्धव के तमाम जो करीबी हैं उनके ठिकानों को इस वक्त निशाना बनाया जा रहा है। उन पर छापामार कार्रवाई इस वक्त ईडी की चल रही है। इधर इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पर मंथन लगातार जारी है। घटक दलों में सीट शेयरिंग पर बातचीत हो रही है। आपको ये बता दें, कांग्रेस, एनसीपी, शिवसेना में सीट शेयरिंग पर चर्चा हो रही है। कांग्रेस की पाँच सदस्यीय अलायंस कमेटी इस बाबत बातचीत करेगी।
बिल्कुल, तो देखिए कांग्रेस की ओर से जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है इसे किस तरह से तय किया जाए, इस पर मंथन लगातार जारी है। जहां एक तरफ इंडिया गठबंधन 2019 के सीट शेयरिंग फॉर्मूलों के लाने की बात कर रही है, तो वहीं कांग्रेस का एक नया फॉर्मूला सीट शेयरिंग को लेकर तैयार है, उसी पर जिक्र लगातार जारी।
एक महत्वपूर्ण बैठक हम दिल्ली में आज बुला रहे हैं। कांग्रेस और शिवसेना, और अभी मुझे पता चला कि एनसीपी को भी बुलाया है, तो हम तीनों बैठ-, बैठेंगे। महाराष्ट्र में तीन प्रमुख पार्टी है और सीट शेयरिंग किस तरह से होना चाहिए महाराष्ट्र में, इस बारे में लगभग चर्चा होगी आज। अपने अपनी जो बातें हैं या जो लिस्ट है, कौन कहाँ से लड़ सकते हैं, उस बारे में आप खुलकर चर्चा। बेसिकली महाराष्ट्र में कोई इस प्रकार से झगड़ा नहीं है, सबको मालूम है कौन कहाँ लड़ने जा रहा है। एक दो सीट का कोई मतभेद हो सकते हैं, उसके ऊपर हम बैठकर चर्चा करेंगे।
तो ये आ-, आपसी स्वार्थों का फूट है और कांग्रेस को इस फूट का नुकसान मैं समझता हूं कि इनको जो टिकट दे रहा है या जो मांग रहे हैं, टोटल सीट का मुश्किल से 10% इनको टिकट देने वाला है। बंगाल, बिहार, यूपी, पंजाब, दिल्ली, सारे स्टेट का सीट जोड़ ले और उसके बाद देखें कांग्रेस को कितनी सीटें मिल रही। तो कांग्रेस तो यहीं खत्म हो गया। तो कांग्रेस को खत्म करने की साजिश तो पूरे इंडी गठबंधन ही कर रहा है।
और इसी के साथ फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए News India. नमस्कार।
नमस्कार।